नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है टेक्निकल सुबोध यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज किस video में हम आपको बताएंगे नाम से आधार नंबर कैसे निकालना है। जी हाँ दोस्तों, आपका आधार कार्ड कहीं खो गया है या कहीं गुम हो गया है तो सिर्फ आप नाम से आधार नंबर पता कर सकते हैं और आधार कार्ड कहीं भी download करके आप प्रिंट करवा के निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, आज किस video में हम आपको बताएंगे किस तरह से आप आधार नंबर पता करेंगे और आधार नंबर पता करने के बाद आप कहीं भी आधार प्रिंट निकलवा सकते हैं download करके, या आप मोबाइल में भी download कर सकते हैं। तो आज के इस video में पूरा डिटेल आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, video शुरू करते हैं। दोस्तों, video शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, video को लाइक कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे और नीचे कमेंट कर दे। तो यहाँ पे अपना सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र आपको ओपन करना है और यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र या आप गूगल भी कोई सा भी ब्राउज़र, कोई सा भी आप ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ पे लिखना है U D A I dot G O V G O V dot I N. उसके बाद आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे, जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे उसके बाद आपको पहले पेज पे मिल जाएगा उदय, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक और पेज खुल के आएगा। यहाँ पे ऑप्शन है गेट आधार और यहाँ पे ऑप्शन दोस्तों है, पहला नंबर पे लोकेट इनरोलमेंट है और सेकंड पे बुक अपॉइंटमेंट है और थर्ड में है download और उसके बाद फोर्थ नंबर पे है retrieve lost for forgotten I E I D, उसका यू आई डी. तो आपको चार नंबर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको चार नंबर वाले पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम चार नंबर पे क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्या चीज़ आप पता करना चाहते हैं, आधार नंबर या इनरोलमेंट नंबर आईडी। तो यहाँ पे आधार नंबर है, यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे इनरोलमेंट आईडी है। तो आप कुछ भी यहाँ से पता कर सकते हैं। तो चलिए हम आधार नंबर पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेम और ने उसके बाद यहाँ पे नेम पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना फुल नेम देना है, जो भी आपका पूरा नाम है आप यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे पूरा नाम डालने के बाद आपको यहाँ पे mobile number डाल देना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक mobile number डाल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड है एस सेवन बी, तो आपके मोबाइल में दूसरा कैप्चा रहेगा। तो हर किसी के मोबाइल में हर तरह का रहता है, सेम नहीं रहता है। तो आपको ये कैप्चा जो है, ये नंबर जो है आपको इस वाले में डाल देना है। तो चलिए हम यहाँ पर नंबर डालते हैं। छोटा एस है, उसके बाद सेवन है, उसके बाद भी है, उसके बाद भी, उसके बाद पी है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे सेंड ओटीपी पे, ठीक है। सेंड ओटीपी पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके mobile number पे ओटीपी कोड आएगा, ठीक है। तो हम इंतज़ार कर रहे हैं ओटीपी कोड का। ओटीपी कोड आ गया है तो मैं यहाँ पे कोड डाल दिया हूँ। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे your U I D send your register mobile number. तो दोस्तों आपका जो आधार नंबर है वो आपके mobile number जो आप यहाँ पे दिए थे उस नंबर पे आपको मैसेज आएगा। आप देख सकते हैं मेरा आधार नंबर यहाँ पे आ, आ चुका है। तो इस तरह से आप अपना नाम से आधार नंबर पता कर सकते हैं। अब ये आधार नंबर से आप जो है कहीं भी कोई भी सीएससी सेंटर पर जाकर के Aadhaar card download कर सकते हैं या आप Aadhar card नया मोबाइल से भी download कर सकते हैं। तो इस तरह से आप नाम से आधार नंबर पता कर सकते हैं।